बच्चे हो या बड़े, अंगुर सब में काफी फेवरीट होते हैं, क्योंकि इसे काटने या छिलने की कोई जंजटी नहीं होती। अंगुर बेसिकली तीन कलर्स में पाये जाते हैं, ग्रीन, रेड एंड ब्लेक और इसे खाने के भी कई तरीके हैं। इसे एजरीज भी खाया जाता है, इसका जूस भी बनाया जाता है, इससे बनी वाइन भी लोग काफी पसंद करते हैं। और जैली में तो आपने इसे खाया ही होगा। ये फ्रूट सिर्फ दिखने में ही छोटा है, लेकिन हमारे शरीर की बड़ी-बड़ी बीमारियों से लडने में ये बहुत फायदे मन है। और बेस्ट पार्ट इस इस फ्रूट को खाने के कोई नुकसान ही नहीं, बस फायदे ही फायदे हैं। तो आईए जानते हैं ये जूसी अंगूर हमें किस तरह से बेनिफीशल है। ग्रेप्स में कई सारे विटामिन्स, मिंडल्स और एंटी ओक्सिदेंट्स पाये जाते हैं। इसमें पानी की मातरा ज्यादा होने के कारिन बोड़ी हाइडेटेड रहती है और शरीर में नमी बनी रहती है। इसे खाने से ही बोड़ी में जल्दी से गुल जाते हैं और हमें इंस्टेंट एनरजी मिलती है। इससे काफी मातरा में vitamin C और B मिलता है इसलिए थकावट या energy level down रहने पर regular इसका सेवन करने से immunity boost होगी, efficiency increase होगी, energy level बढ़ेगा और performance भी improve होगी regular अंगूर खाने से memory sharp होती है और Alzheimer का खत्रा भी कम होता है brain में blood circulation ठीक से होने के कारें brain से जुड़ी बिमार या भी दूर रहती है flavonoid bet cholesterol को कम करता है और good cholesterol को बढ़ाता है इससे heart disease का खत्रा भी कम रहता है ये body की arteries में plug जमाने होने देता और blood को पतला करके circulation ठीक से करने में help करता है heart के patient के लिए ये काफी फायदेमंद है flavonoid antioxidant होते है जो free radical से होने वाले नुकसान से बचाते है इसकी anti-aging properties बढ़ती उम्र के साथ होने वाली weaknesses को भी दूर करती है जैसे की cataract और joint pain 2016 में की गई research के according grabs के seeds में polyphenic mixture होता है जो की anti-inflammatory और antioxidant होने के कारें kidney को healthy रखता है ये शरीर में hemoglobin की मातरा बढ़ाने में helpful है इससे खून की कमी नहीं होती और anemia का risk कम रहता है grabs में काफी मातरा में potassium होता है इसलिए low BP के patient के अंगुर खाने से उनका BP normal रहेगा potassium blood vessels को strong और healthy बनाता है और sodium की मातरा को कम करता है इससे heart disease का खत्रा भी कम रहता है grabs काने से retinal problem में भी रहत रहती है ये आँखों की देखने की क्षमता को increase करता है और infection से बचाता है इसमें काफी मातरा में fiber होता है जो proper digestion में helpful है इससे मिलते copper, iron और manganese bond density बढ़ाते है इससे osteoporosis जैसी दिमारियों से भी छुटकारा मिलता है इसके अलावा शरीर में iron की कमी से होने वाली problems भी दूर रहती है जो लोग migraine से पिड़ी थे उन्हें भी greps का regular saveन करना चाहिए skin tense, acne, wrinkles, dark circles, sun burns और eye strain में भी greps की paste externally use करने से अच्छा result मिलता है regular greps खाने से hair का भी अच्छा growth होता है greps का regular saveन करने और salt का consumption कम करने से मुटापा और obesity से भी छुटकारा मिल सकता है इसमें quercetin होता है जिससे इसकी anti-inflammatory effect allergies से भी defend करती है जैसे कि swelling, watery eyes, hives, runny nose, etc research से ये प्रूव हुआ है कि regular berries या greps खाने वाले person को type 2 diabetes का खत्रा 7% तक कम रहता है विसे ये blood sugar को भी control करती है इसलिए diabetic person भी इसे खा सकते है greps are excellent source of anti-cancer agents ये body में cancer cells को बनने से रोकता है खास करके colon cancer, prostate cancer और breast cancer में ये काफी फायदे मन है दोस्तों यहाँ पर ये भी जान लेना जरूरी है कि हमारी body की nutrients requirement के according per day 2-3 cup रंगूर ही खाने चाहिए अगर आप इसे regular खाते है आशा करते हैं ये वीडियो आपको helpful होगा इसे like करे, share करे और अपने views हमें comment करके बताए और भी health surgery information के लिए हमारे channel को subscribe करे और download करे DRlogy app जोहाँ पे आप अपने food, water, exercise, habits और health से जुड़े parameters track कर सकते हैं साथ ही मैं medicine reminder set कर सकते हैं और अपने और अपनी family के medical records भी store कर सकते हैं धेन सारे features के साथ आपको मिलेगा mocha यहाँ पर DRlogy coins जीतने का तो जल्दी से install करे DRlogy app अब हम अपनी health के लिए इतना तो करी सकते हैं ना stay connected, stay healthy and fit thank you for watching